एक Bima Bharti के लिए किस किस से लड़ेंगे Tejashwi Yadav, किस किस से लड़ाई मोल लेंगे? एक तरफ Congress से लड़ाई ले चुके हैं, दूसरी तरफ अब cpi से लड़ाई लेने की बात है और Tejashwi Yadav सबसे लड़ाई लेने के लिए तैयार बैठे हैं एक Bima Bharti के लिए। देखिए, लोकसभा चुनाव जब हुआ उस समय Congress से Tejashwi Yadav ने लड़ाई लिया, क्योंकि वो सीट purnia lok sabha seat Congress का था और Tejashwi Yadav ने उसे अपने पाले में रखा, तो Congress से लड़ाई हुई, pappu yadav से लड़ाई हुई और अब रुपौली के लिए उसी Bima Bharti के लिए cpi से लड़ाई लेने के लिए तैयार बैठे हैं Tejashwi Yadav. आज जिस तरीके से Bima Bharti राबड़ी आवास से बाहर निकलते हुए उन्होंने कहा कि शाम तक हम यहीं रहेंगे, सिंबल लेकर जाएंगे और देखेंगे हम चुनाव लड़ेंगे या फिर मेरे परिवार से कोई चुनाव लड़ेगा। तो ये तय माना जा रहा है कि lalu yadav जो हैं वो Bima Bharti के लिए सबसे लड़ाई लेने के लिए तैयार बैठे हैं। गठबंधन रहे चाहे ना रहे, Bima Bharti रहनी चाहिए। भले ही Bima Bharti को लोकसभा में पच्चीस हजार वोट आए, लेकिन रुपौली से उन्हें चुनाव लड़ाना है। अब cpi एक तरफ कह रही थी कि हम बैठ के फाइनल कर लेंगे ये सीट किसके पास जाएगी, क्योंकि दो हज़ार बीस में cpi वहां से चुनाव लड़ी थी और तीसरे नंबर पर रही थी। हालांकि दूसरे नंबर पर निर्दलीय उम्मीदवार कहें या फिर यूं कहें कि चिराग समर्थित उम्मीदवार जो थे वो थे वहां पर। और इस बार अब Bima Bharti राजद से टिकट लेने की बात कर रही हैं। एक Bima Bharti जो जेडीयू छोड़कर आती हैं, लोकसभा का टिकट उन्हें दिया जाता है, बुरी तरीके से चुनाव हार जाती हैं, पांच लाख वोटों से चुनाव हारती हैं और अब वो रुपौली विधानसभा से चुनाव लड़ने के लिए तैयार बैठी हैं। बस उनका ये एक मानना है कि वो जेडीयू छोड़कर आई हैं। जब ये पूछा गया कि हार का कारण क्या है तो उन्होंने कहा कि देखिए, नया सिंबल था, लोग कंफ्यूज हो गए, नए सिंबल को लेकर गए थे। नया सिंबल, राजद का सिंबल इतना भी नया नहीं है कि लोग कंफ्यूज हो जाएं। लोगों के दिल और जहन में राजद का सिंबल बैठा हुआ है। लोग जानते हैं लालटेन का मतलब राजद होता है, लोग जानते हैं लालटेन का मतलब तेजस्वी और lalu yadav होता है। सिंबल नया नहीं था, लोगों ने आपको ठुकराया है। रुपौली विधानसभा क्षेत्र में जिस वक्त आप चुनाव लड़ी थी दो हज़ार बीस में, उस वक्त आपने छाछठ हजार वोट लाया था। लेकिन वही जब लोकसभा आप लड़ने गई, purnia लोकसभा, जिसमें रुपौली विधानसभा और न जाने पांच विधानसभा क्षेत्र और आते हैं, वहां भी आपका प्रदर्शन इतना बेकार रहा कि आपको पच्चीस हजार वोट आया। उसके बाद भी Tejashwi Yadav आपके लिए लड़ाई लेने के लिए तैयार बैठे। Tejashwi Yadav पहले Congress से लड़े, कि इस सीट पर हमारे उम्मीदवार होंगे लोकसभा में, और pappu yadav से भी लड़ाई हो गई और अब cpi से लड़ाई लेने के लिए तैयारी हो रही है और एक bima bharti के लिए गठबंधन के तमाम सहयोगी दलों से Tejashwi Yadav भिड़ रहे हैं। अब आगे देखिए क्या होता है, क्या वाकई में bima bharti को ये टिकट जो है वो मिलने वाला है, ये सीट जो है वो मिलने वाला है, राजद सिंबल देगी। शाम तक का इंतजार भी करना पड़ेगा। अगर सिंबल मिल गया तो समझ लीजिए कि गठबंधन से तेजस्वी को कोई मतलब नहीं है, अपने उम्मीदवार से बस मतलब है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने हमारे साथ और देखते रहें The India Top.